Hey guys welcome back to Tulika Speaks कैसे हैं आप सब? सो, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रही हूँ दुनिया की सबसे खतरनाक चींटियाँ जिनका डंक ले सकता है आपकी जान। So without any delay let's get started हम अक्सर चींटियों को नज़रअंदाज करते हुए देखे जाते हैं क्योंकि हम उन्हें सामान्य दैनिक जीवन में देखते हैं। हर जानवर की प्रजाति इंसानों या अन्य जानवरों के लिए खतरनाक होने की श्रेणी में आ सकती है। ओह चलो मुझे कभी यह विश्वास नहीं था कि एक चींटी एक वयस्क इंसान को भी मार सकती है। इस तथ्य से हैरान कि यहाँ सूचीबद्ध चींटियों में से कुछ इतनी खतरनाक हैं कि वे अपने रास्ते पर कुछ भी मार सकते हैं। बुलडॉग चींटी को गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में दुनिया की सबसे खतरनाक चींटी के रूप में चित्रित किया गया है। चींटी की प्रमुख आबादी ऑस्ट्रेलिया के तटीय क्षेत्रों में रहती है। 1988 से बुलडॉग चींटी के कारण लगभग तीन मानव मृत्यु हो गई है। डंक बहुत शक्तिशाली है जो संवेदनशील मनुष्य के लिए दर्द के मामले में दूसरे स्थान पर है। दर्द कई मिनटों तक रह सकता है, जिसे मूल रूप से तेज़ जलन कहा जाता है। मनुष्य के साथ बातचीत बहुत आक्रामक होने के लिए सामना किया गया है। यह घोंसले पर किसी भी गड़बड़ी या झटके का अनुभव होने पर कई इंच कूद सकती है। साक्ष्य साबित करते हैं कि उनके द्वारा इंजेक्ट किया गया विष लंबे समय तक ऊतक के प्रति असंवेदनशीलता का कारण बन सकता है। इसके अतिरिक्त यहाँ तक कि पक्षियों और जानवरों को भी उनसे दूर रहना चाहिए, क्योंकि वे गुर्दे की विफलता का कारण बनकर इसके लिए गिरने के लिए आसानी से जहर को इंजेक्ट कर सकते हैं। बुलेट चींटी बुलडॉग चींटी से कम नहीं है। चींटी का बुलेट नाम चींटी के लोगों द्वारा अनुभव किए गए डंक के बाद आता है। चींटी को दर्द का कारण माना जाता है जो शरीर पर बंदूक की गोली से भी अधिक दर्द देती है। हॉन्डुरास और पराग्वे में पाया गया चींटी उस सूची में सबसे ऊपर है जब दर्द कारक विचार में है। इसके अलावा पीड़ित को 24 घंटे तक दर्द का सामना करना पड़ सकता है। उनमें विष की सामग्री एक प्रतिकारक प्रभाव देती है जो केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में सिनैप्टिक संचारण को अवरुद्ध करती है। जैक जंपर चींटी एक छोटे बिच्छू की तरह हो सकती है जो कुछ के लिए बुरे सपने दे सकती है। जैक जंपर चींटी को हॉपर चींटी के रूप में भी मान्यता प्राप्त है, जो ऑस्ट्रेलिया की मूल निवासी है। 1980 और 2000 के बीच विषैली चींटी ने लगभग चार लोगों को मार डाला था। इसके अलावा मनुष्य के लिए एक ही काटने से डर की बात है, लेकिन उन्हें मारने के लिए पर्याप्त उदाहरण है। उनमें विष की सामग्री पीड़ितों को एलर्जी, हृदय गति में वृद्धि और निम्न रक्तचाप जैसे लक्षणों का कारण बन सकती है। अंत में विष का निशाना पीड़ित की प्रतिरक्षा प्रणाली को प्रभावित करता है।
ग्रीन ट्री चींटी को जुलाहा के रूप में भी जाना जाता है, जो ऑस्ट्रेलिया और एशिया में पाया जाता है। ग्रीन ट्री चींटियों द्वारा बनाया गया घोंसला मूल रूप से पत्तियों को सिलाई करने और एक कॉलोनी बनाने के माध्यम से होता है। इसके अतिरिक्त वे किसी भी डंक से युक्त नहीं होते हैं, लेकिन हर काट त्वचा पर छेदने वाले पिन की तरह होता है। ग्रीन ट्री चींटी के कुछ फायदे हैं और पहली बात यह है कि तेल को थोक में कुचलकर पकड़ा जाता है। पेट के संक्रमण के लिए यह बहुत अच्छा इलाज है। रेड इंपोर्टेड फायर एंट्स को बुलहॉर्न बबूल चींटी भी कहा जाता है, जो दिखावे में ततैये की तरह है, बस वे बाहरी पहलू जैसे पंख और ततैया शारीरिक रचना की सुविधा नहीं देते हैं। लंबाई और रंगांकन ततैये की तुलना में बहुत अधिक है। बुलहॉर्न बबूल चींटी के डंक से संपदन प्रभाव पैदा हो सकता है और यह मानव त्वचा पर बहुत दर्दनाक हो सकता है। इसके अलावा चींटियों को अफ्रीका देशों में प्रमुखता से देखा जाता है। कई औषधीय लाभों के साथ आता है क्योंकि इनका उपयोग अस्थमा और गहरे अवसाद के उपचार में किया जा सकता है। Guys, I hope that you like my video. If yes, please subscribe to the channel, like the video and share it with your friends. Thank you.